भाग और गुणा के बीच संबंध। मित्रों, अगर हम 18 को 2 से भाग दें तो जवाब होगा 9 और अगर हम इस 2 और 9 की गुणा कर दें तो हमें जवाब मिलेगा 18। यानी 2 और 9 की गुणा करने का परिणाम है 18। 16 को यदि 2 से भाग दें तो मिलता है 8 और यदि 2 को 8 से गुणा करें तो मिलता है 16। इसी तरह 25 को यदि 5 से भाग दें तो जवाब होता है 5 और 5 को 5 से गुणा करें तो जवाब होता है 25।